इस वीडियो में हम NEET 2020 की Cutoff के बारे में बात करेंगे, साथ ही ये भी चर्चा करेंगे कि NEET 2020 का क्वेश्चन पेपर कैसा रहेगा, क्या ये नीट टेस्ट अभ्यास के जैसा रहेगा या फिर ये प्रीवियस ईयर के जैसा ही रहेगा, Lockdown के कारण Cutoff पर क्या फर्क पड़ेगा, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने से पहले बता देता हूं कि इस बार Cutoff क्वेश्चन पेपर के लेवल पर डिपेंड करेगी। इसको प्रूव करने के लिए मैं आपको प्रीवियस ईयर के दो साल के पेपर का एनालिसिस दिखाता हूं। सबसे पहले हम नीट 2000 के 18 के पेपर की बात करें तो इसमें फिजिक्स टफ, केमिस्ट्री इजी और बायोलॉजी के क्वेश्चन मॉडरेट थे, इस कारण Cutoff 536 रही थी। 2019 में फिजिक्स मॉडरेट, केमिस्ट्री इजी और बायोलॉजी के क्वेश्चन इजी थे, इस कारण Cutoff 582 रही थी। अब हम बात करेंगे कि इस साल कैंडिडेट तो इंक्रीज हुए हैं, इसलिए इनका Cutoff पर भी इफेक्ट होना चाहिए। तो दोस्तों जितने कैंडिडेट बढ़े हैं उसके रेशियो में सीटें भी इस साल बढ़ने वाली हैं। इस कारण इन दोनों का बैलेंस होने के कारण इंक्रीज हुए कैंडिडेट का Cutoff पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि Lockdown के कारण Cutoff पर कितना असर होगा, क्योंकि काफ़ी लोगों का ये मानना है कि स्टूडेंट को समय मिला है तो तैयारी अच्छी हुई है और इसमें Cutoff भी बढ़नी चाहिए। तो दोस्तों मैं मेरा जहां तक मानना है इससे Cutoff पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Lockdown में स्टूडेंट को टाइम ज़रूर मिला है तो वो उतने ही ज़्यादा डिस्टर्ब भी हुए हैं। आप अपने ऊपर ही ले लीजिए, क्या आपकी स्टडी Lockdown में कंटिन्यू रही है? डिस्टर्ब तो हर स्टूडेंट हुआ है। कोई घर पर आ गया है तो उसके पास बुक नहीं थी पढ़ने के लिए, कोई हॉस्टल में रहा तो उसको खाना ढंग से नहीं मिल रहा था और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी। मेरा कहने का मतलब यह है कि इसमें हर स्टूडेंट की पढ़ाई अवश्य ही डिस्टर्ब हुई है, इस कारण Cutoff पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो अभी हम बात करें कि NEET 2020 के क्वेश्चन पेपर का लेवल कैसा रहेगा जिससे हम Cutoff का अनुमान लगा सकें। तो एनटीए के डायरेक्टर के इंटरव्यू के निष्कर्ष के अनुसार NEET 2020 का पेपर भी इजी रहने की संभावना है, लेकिन ये 2019 और 2018 दोनों के एवरेज का रहेगा।
National test abhyas के पैटर्न से इसका कोई लेना देना नहीं है क्वेश्चन पेपर का, ये प्रीवियस ईयर जैसा ही क्वेश्चन पेपर रहेगा। इन सब बातों को देखते हुए मेरा ये मानना है कि NEET 2020 की Cutoff नीट 2019 से ज़्यादा नहीं जाएगी। मैं सभी बातों को ध्यान रखते हुए ये Cutoff मैंने प्रेडिक्ट की है और ये cut off U R, E W S, O B C की 575 से 580 तक रह सकती है, एस सी कैटेगरी की 455 से 460 तक और एस टी कैटेगरी की 435 से 440 Cutoff रह सकती है। दोस्तों ये मेरा प्रेडिक्शन है और ये गलत भी हो सकता है, लेकिन ये मैंने मेरे प्रीवियस ईयर के एक्सपीरियंस और Lockdown वगैरह की सभी बातों को ध्यान में रखते हुए प्रेडिक्ट किया है। लेकिन आपको टारगेट 600 प्लस का ही सेट करके रखना है, क्योंकि Cutoff तो वो होती है जो जिस पर लास्ट कॉलेज मिलती है। आपने तो टॉप की कॉलेज लेनी है, तो जितना बड़ा आपका टारगेट होगा उतनी ही अच्छी गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी और ज़्यादा बड़े टारगेट के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी होगी। तो इसी आशा के साथ आप और ज़्यादा मेहनत करेंगे और आपका एडमिशन एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में होगा। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।